प्रधान मंत्री नरेन मोदी और अमिश्या की करिश्माई जोडी की वज़ा से ही उत्रकण में भाश्पा की 57 सीटे आई थी प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने जहां उत्रकण की जनता से डवल इंजन सरकार चुनने की अपिल की थी तो वहीं ग्रह मंत्री अमिश्या उस समय भाश्पा की रास्टे अथ्यक्ष के तौर पर उत्रकण में चुनावे रणनीती को अमली जामा पहनाने का काम कर रहे थे जिसका आसर यह हुआ उत्रकण में भाश्पा में एथियासिक जीत दर्शकर सरकार बनाई लेकिन ठीक पास साल बाद भाश्पा के लिए सत्ता में वापसी करना किसी बड़ी चनोती से कम नहीं है लेकिन इनी चनोतियों को पार करने के लिए अब प्रधान मंतरी नरेन मोदी और अमित्षा उत्रकण आ रहे हैं प्रधान मंतरी नरेन मोदी जहां 2 अक्टूबर या 14 अक्टूबर में किसी एक दिटी को उत्रकण आ सकते हैं तो वही 9 नवेंबर को राज्जे स्थापना दिवस पर भी प्रधान मंत्री नरेन मोदी का उत्राखण दौरा लगबत तैह है। इस दौरान वे 2022 की विधानसवा चुनाव को लेकर तैयारियों में परखेंगे। तो वही एक विशाज जनसवा को भी प्रधान मंत्री नरेन मोदी संबोधित करेंगे। जिसमें भाशपाने लगभख एक लाग लोगों की भीड चुटाने का लक्षय तैकिया है। वही ग्रह मंत्री अमिश शाबी 16 और 17 प्टुवर को उत्राखंट दौरे पर रहेंगे। अगामी जो चुनाव हैं उनकी मद्दे नजर जो आवश्यक बैठके हैं वो सबी बैठके उनके दौरा ली जाएंगी। और प्धान मंत्री जीजे का एक बड़ा कारिक्टम नमंबर के महिने में हम लोग करेंगे जो जिसमें लाकों की संख्या में कारिकर्टा एकत्र होंगे और मानने हैं प्धान मंत्री जीजे उनको संब्दित करेंगे। निश्यत रूप से 9 मंबर पार्टी का परदेश का स्थापना जिवस है और उत्राखंड 9 मंबर को उत्राखंड का अदे हुआ है ऐसी स्तिती में 9 मंबर एक अच्छा दिन है उस दिन भी उनके आने की संबावना है और उसके आगे पीछे भी जैसे भी आप सकता होगी उसक को हम लोग यहां पर उनका मार्था नमें मी देगा